I give you my heart हेलो फ्रेंड्स एजुकेशन बावा ओफिसील यूटूब चरणपर आपका स्वागत है हम जुलाई 2020 में होने वाली सीटेट परिच्छा के लिए बाल विकास एवं सिच्चा चास्त से सम्मंदित पांसो मैधपून प्रशनों की सीरीज कर रहे हैं इस सीडीज के अंतरगत यह हमारा दस्वाँ वीडियो है फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हूँ तो लाइक करें और अपने उन मित्रों के साथ से रवस्चे करें जो सीटेट परिच्छा की तयारी कर रहे हैं आपके द्वारा हमारी वीडियो पर किया गया लाइक, कमेंट और सेर हमें वीडियो बनाने के लिए और अधिक प्रेट करता है तो लाइक, कमेंट और सेर करने में कोई कंजूसी ना करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सबस्क्राइब कर लें और लेटेस्ट नोडिकिशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करें बारते हैं आज के पहले प्रिश्ण की ओर निम लिखित में से वह कारक जो बालकों में अधिक तम अधिगम प्रसार हीतु आवशक है पहला आप्शन है आपके सामने अध्यन के प्रत्य उनकी व्यक्तिक रुची दूसरा आप्शन है आपके लिए कच्च में अधिकाधिक रुची कार्य और तीसरा है आपके सामने ग्रेय कार की अदिख्ता फूर्थ आप्सण है लेकन कार की अदिख्ता तो आपको उस कारक के बारे में बता ना है जो कारक बालकों में अधिक्तम पर सारेदू आवश्यक है तो अद्धिन के प्रते उनकी वेक्तिक रूची आप्शन पहला इसका सयुत्तर होगा अगर बालक पढ़ने में स्वेम खुद रुची लेगा तो अधिगम का अधिक परशार होगा क्वेशन नमर टू देखे कोई बालक जैसे जैसे बड़ा होता है उसमें रुची सम्बंदी प्रवतियां देख्सित होती है पहला अप्शन है आपके सामने अनेक रूप में दूसरा अप्शन है नहमेत रूप में तीसरा अप्शन है बुरात्मक दस्टी से और फूर्थ अप्शन है इन में से कोई नहीं तो जो आपका जैसे बालक बड़ा होता है तो उसकी जो रुचियां और उसकी जो भी प्रवर्थियां होती है वो अन्यमेत रूप से विक्षित होती है अप्शन दूसरा इसका सही उत्तर होगा अमूर्थ वस्तों के विसे में बच्चा कब सोचना प्रार्म करता है यानि आपके सामने चार वस्ता हैं उन चार वस्ताओं में बच्चा किस वस्ता में अमूर्थ वस्तों के बारे में सोचना प्रार्म करता है पहली option है आपके सामने पूर्व बाल्य वस्ता, दूसरा option है बाल्य वस्ता में, पूर्व बाल्य वस्ता पहला option, दूसरा बाल्य वस्ता में, तीसरा option है आपके सामने पूर्व किसोरा वस्ता में, फूर्थ है आपका किसोरा वस्ता में, तो जो एक बच्चा होता है वो अमू मौलक्ता का गुन निम्न में से किन बालकों में पाया जाता है पहला अप्शन है वे बालक जो धनी परवार से सम्मंद रखते हैं दूसरा अप्शन है वे बालक जो निर्धन परवार से सम्मंद रखते हैं तीसरा है वे बालक जो सरजन सीलता का गुन रखते हैं वे बालक जो प्रतिवा साली होते हैं तो जो मौलेत्ता का गुण पाए जाता है वे आपके सरजनात्मक बच्च में पाए जाता है option तीसरा इसका सही उत्तर होगा वे बालत जो सरजन सील्था का गुण रखते हैं question number 4 गा तीसरा option आपका सही होगा next है जब सिच्चारतियों की संक्या आदिक हो तो किस प्रकार के प्रशनों द्वारा उनका मुल्यंगन किया जा सकता है पहला option आपके सामने आतिलग उत्तरिय प्रशन दूसरा option है वस्तुनिष्ट प्रशन तीसरा है निमंदात्मक प्रशन और चोथा option है आपके सामने वेकल्पिक प्रशन जब आपके सामने विद्यायतों की संक्या आदिक है तो आप वस्तुनिष्ट प्रशन पूश कर उनका जाननिक ग्यान मीमान सा की रूप में स्विकार किया है यानि वो कौन से मनोवग्यानिक हैं आपकी जिन्होंने संग्यान दों विकास को जाननिक ग्यान मीमान सा की रूप में स्विकार किया है पहला option आपके सामने इसकिनर ने दूसरा है जीन प्याजी ने कोलर ने या होलेन ने तो आपकी जीन प्याजे जिनोंने इस अंग्यानतों विकास का सिद्धान दिया है उन्होंने ही इसको जनने ग्यान मिमानसा के रूप में स्विकार गिया है और दूसरा इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट् क्वेशन है सेवंथ केंद्रियर माद्मक सिचाबोड ने विध्याले आधारित सतत ऐवम व्यापक मुल्यांकन की दिरसा निर्देश दिये हैं ने मेंसे कौनसा इसका एक उद्दिश नहीं है इन मैंसे चारह ऑप्षन मेंसे यह बताना है के इनमेंसे कौनसा एक उसका उद्धिश नहीं है पहला उप्शन है आपकी सामनी बच्चों पर पढ़ने वाले दवाब को कम करना दूसरा है विद्ध्यार्थियों को अपने रुची के अंसर पढ़ने की छूट देना तिसरा है चात्रों की प्रवीरता के निर्धारां के लिए अंकों के स्था पर गेड़ों का उप्योग फोर्थ है आपका नेदान एवं उप्चार के साधन की व्यवस्ता करना तो इन मैंसे आपको हमने पहले बताया कि नहीं एक उद्धिश नहीं है तो आपका ऑप्शन नमबर टू विद्ध्यार्थियों को अपने रुची के अंसरार पढ़ने की छूट देना आपका सतत देवं व्यापग मुल्यांगन का ये गुद्धेश नहीं है कोशन नमबर सेवंद का दूसरा आप्शन सही उत्तर होगा नेक्स है आपका निमलगत में से कौनसा वाक्य सत्य नहीं है इसमें ध्यान रखना में नहीं यानी कौनसा वाक्य सत्य नहीं है नेक्स्ट है अन्सासन किसी भी प्रकार की प्रेणा का नकारत्मक शरूप है फूर्थ है प्रतेक जित्ती में बालकों के नियमों के पालन करने की अनुबूती आवशक है तो इसमें आपको जो कतन सब्ते नहीं है उसको छाटना है तो जो अन्शासन है वह किसी प्रकार की नकारतमक प्रेना का शुरूब होता है यह कतन गलत है आपका ओप्शन तीसरा नेक्स्ट क्वर्शन नमर नाइन्थ बच्चों के व्यक्तिकत विकासे तू सिच्छा से सम्मंदित की सत्त्य पर एक सिच्छक को ध्यान देना चाहिए पहला अप्शन है आपके सामने बच्चों में रचनात्मा कुशलता का विकास करना दूसरा अप्शन है बच्चों में न बूचा गया था कि बच्चों की व्यक्टिकत विकास तू सम्मनित किस तर्थे पर सिच्छक को ध्यान नहीं देना चाहिए तो आपका ओप्शन यह है ओप्शन नमर फूर्थ इसका सही उत्र होगा बच्चों की व्यक्टिकत को मानता ना देना क्वशन नमर ना एंट का आपका फूर्थ ऑप्शन सही है बच्चों की व्यक्टिकत को मानता ना देना क्योंकि एक बच्चे को सनलाचनात में कुशलता विकास नहतिक मूलियों के विकास जो भाव होता है उनके लिए मैं जागरत करना चाहिए और एक बच्चे के साथ हमें यानि अधिक पर्याप्त इसने प्रदान नहीं करना या इसने प्रदान नहीं करना चाहिए तो अब इसके साथ से फूर्थ ऑप्शन आपका सही उप्तर होगा नेक्स्ट है एक बालक कच्चा में दे गई अंकुरियां को तेजी से सीखता है तो इसका करन हो सकता है बालक की तेज बुद्धी दूसरा अप्शन है आपके सामने बालक की सुनने की चमता तिसरा है बालक की तेज नजर फोर्थ है बालक की चीन बुद्धि लब्दी तो वेक्तेगत बिनताओं के विकास हेतू पूरू माद्यमक कच्चाओं में बालक का सिचन किस प्रकार से किया जाना चाहिए पहला अप्शन है आपके सामने खेल विदी के माद्यम से बालक को गड़त तथा बासा का ग्यान देना चाहिए दूसरा अप्शन है उन्हें उप्रोक्त सभी तो एक बिनताओं के विकास हेतू माद्यमक कच्चा में सिचन के लिए ये तीनों ही कथन उप्यूपते हैं तो इसका आंसर होगा आपका आप्शन फूर्थ उप्रोक्त सभी नेक्स्ट है आप एक सिच्चक होने के नाति अपनी कच्चा की चात्रों का सिच्चन कैसे करेंगी पहला ओप्शन है आपके सामने कच्चा की चात्रों से अलग कर उन्हें घर के कामों कामदन्दों की जानकारी देंगी दूसरा है चात्रों पर अवांचित टिप्लिया करक जिससे कि वह स्वयम को विश्ट न समझें, दूसरा है, सभी चात्राओं के समान लूप से सिच्छन ब्यवस्ता करेंगे, नेक्स्ट है उप्रूप सभी, तो उप्रूप सभी इसका उत्र सही नहीं हो सकता, आप्शन तीसरा इसका सही उत्र होगा, कि एक जो सिच्छक होगा, चात्राओं की सिच्छन कैसे करेंगे, उसमें सभी साथ चात्राओं को समान लूप से समझेंगे, और उप्रूप से सिच्छन ब्यवस्ता की विवस्ता करेंगे, तो उप्रूप से 9 9 से उत्वर होगा नेक्स्ट क्वेशन आपकी कच्छा का एक से चार्थी रमेश हमेशा आपके साथ बात करता है तो आपकी राय रमेश की विशे में क्या होगी पहला ओप्शन है आपके सामने रमेश कच्छा में सबसे अधिक बोलने वाला चात्र है दूसरा रमेश एक कलपना सील चात्र है तीसरा रमेश एक चिंतन सील चात्र है और आपके सामने फोर्ट ओप्शन है रमेश की पारव के स्थियां ठीक नहीं है तो आपका ओप्शन तीसरा उत्तरश का सही होगा रमेश एक चिंतन सील चात्र है Q14 आपकी कच्छा का एक छात्र राजन पढ़ाई खेल कूद सामुई कारक्रमों आद में सर्वशेष्ट प्रदर्शन करता है इसका आर्थ है कि वह एक छीर बुद्धी चात्र है दूसरा तर्ग सील चमता वाला चात्र है बहु आयामी वाला चात्र है या फूर्ट आप्शन इनमें से कोई नहीं तो एक जब चात्र आपका खेल कूद समयानी सभी प्रकार के कारक्रों में सर्वशेष्ट प्रदर्शन कर रहा है तो वह एक बहु बुद्धी आयामी वाला चात्र है आप्शन तीसरा इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट कोईशन प्रगत्सील सिच्चा के अंतरगत बालक में आत्मा अंशासन के विकास के लिए किस बात पर जूर दिया जाना चाहिए पहला अप्शन अंशासन बनाये रखने के लिए सक्तादिश दूसरा अप्शन बालकों में उत्तर दायतों की भावना के विकास प जो नहीं दिया जाता, फ़ूर्थ है आपके सामने, आत्मान स्वाशन के लिए बिविंद दस्टांतों द्वारा, बालका को समझाने पर, तो आत्मान स्वाशन के लिए, आपके जो बच्चे उते हैं, इसमें बालकों में उत्तरदायत की भावना के विकास पर जोड़ दिया जाता है Question No.15 का Second Option सही उत्तर होगा Next है निम लिकित में से यह कतन किसका यह कतन है कि ग्यानात्मक विकास नकल पर आधारित नहों कर खूज पर आधारित होता है या कतन किसकी दोरा का आ गया है पहला Option है आपके सामने जीन प्याजी दूसरा कॉलबर्ग, तीसरा इसकिनर, फूर्त है वाईगोट्सगी तो जो ग्यानात्मक विकास की बात की है वो आपके जीन प्याजी दोरा की गई है यानि जीन प्याजी कहते हैं कि ग्यानोतम विकाज जो होता है वह नकल पर आधरत न होकर बलगे वह खोज पर आधरत होता है तो पहला option इसका सही उत्तर होगा जीन प्याजी नेक्स्ट ओक्षन देखिए आप अपने कच्छा के अच्चों में समाजी क्रण की पिक्रिया को तेज करने के लिए अपना वर्ताव रखेंगे पहला option आपके सामने कठोर दूसरा option इसने तता है सान्द भूत पूर तीसरा है सामान ने फोर तैन में से कोई नहीं तो आप अपने कच्छा में बच्चों के साथ या चात्रों के साथ समाजी पिक्रणिया को तेज करने के लिए उनके साथ इसने रता सान्द भूती पूर का बिवार करेंगे या बर्ताप करेंगे option नमर दूसरा इसका सही उत्तर होगा नेक्स्ट है समावी सी सिच्छा का उद्दिश है पहला option है प्रगत सील बालकों इतु सिच्छा व्यवस्ता उपलब्द कराना दूसरा है सरजन सील बालकों इतु सिच्छा व्यवस्ता उपलब्द कराना तीशरा option है सामान ने बालकों के साथ साथ अच्छम बालकों की उपलब्द करणा, जो समाविशे, सिच्छा का जो कॉन्सेप्ट है, उसके अंत्रगत आपके सामान्य बालपों के साथ, जो अच्छन बच्चे होते हैं, जो कि किसी ये न किसी प्रकार से अध्गम करने में परिसानी मे चुश करते हैं, उन सबी की बालप्द करणा और फिर हाथ और अंगलियों को एक سाथ चलाना सीखता है, बाल विकास की संबन्ध में यह सिद्दान्त है, पहला आप्सेन आपके सामने, परस परस परसमंद का स्थान, दूसरा है सामाजिक अधिगम सिद्दान तीसरा है एक इगरण का सिद्दान फूर्ट है इन मैंसे कोई नहीं तो जब बच्चा पहले पूरे हाथ को फिर अंगलियों को और फिर हाथ और अंगलियों दोनों को एक साथ चलाना चीकता है तो यह बाल विकास का आपका एक इगरण का सिद्दान होता है ओप्चन तीसरा इसका सही उत्तर होगा कॉश्चन अमर ट्वेंटिन देखिए मानब विकास एक निरंतर चलने वाली प्रिक्रिया है यह विचार सम्मंदित है पहला ओप्चन है अंतर सम्मंद का सिद्दान दूसरा है निरंतर ता का सिद्दान तीसरा है एक इगरण का सिद्दान फोर्थ है अंतर क्रिया का सिद्दान यानि जो विकास होता है वो निरंतर चलने वाली प्रिक्रिया होती है यह सिद्दान आपका निजन तरता का सितान होता है इसका दूसरा उक्षन सही उत्तर होगा Q21 एक एकलब अविवावक वाली बच्चे को पढ़ाते समय सिच्छक को इस्थिर और एक रूप वातमन उपलब्द करना चाहिए दूसरा है इस तत्य को अन देखा करना चाहिए और ऐसे बच्चे के साथ अन बच्चों के समान ब्यवार करना चाहिए इस प्रकार की बच्चे के साथ बेन प्रकार की ब्यवार करना चाहिए फोर्त है ऐसे बच्चे को कम गरेकार देना चाहिए तो इसमें आपका जो एक अलब अवावक हो या फिर किसी भी किसी के दो बच्चे हों इससे कोई फर्क नहीं पड़ता तो हमें उस बच्चे के साथ जैसे हम सभी बच्चों के साथ जैसे बिवार करते हैं वैसे ही बिवार हमें उस बच्चे के साथ करना चाहिए तो आपका दूसरा उप्चन सही उत्तर होगा इस तत्य को अंदिखा करना चाहिए और ऐसे बच्चे के साथ-साथ अन्य बच्चों के साथ समाल बिवार करना चाहिए नेक्स्ट पॉश्चन है प्रतवासाली बच्चों के संदरव में समवर्धन का अर्थ है पहला option है ऐसे विद्यार्थियों को बरतमा इस्तर ग्रेड को छोड़कर अगले उच इस्तर ग्रेड में प्रुनत करना दूसरा है आगण की प्रक्रिया का समवर्धन करना तीसरा option है आपके सामने सेचने गत्वधियों के समपादन में समवर्धन करना फोर्थ है आपके सामने option साथ सेचने गत्वधियों के समपादन की गत्वधिक को बढ़ाना तो इसके अंत्रगत ऐसे विद्यार्थियों के साथ आप ऐसे विद्यार्थियों को वर्तमान इस्तर से ग्रेड को शुड़कर हम उसको अगले इस्तर में प्रुनत कर देंगे question number 22 का पहला option इसका सही उत्तर हुगा next question है बच्चों के लिए मुफ्थ एवं अनिवार सच्छा आधिनियम 2009 में अनिवार सब्द का अर्थ है पहला option है दंद से बचने के लिए माता पिता अनिवार रूप से बच्चों को स्कूल बेजिने के लिए बाद दें दूसरा है शत्तर परिशन के मात्यम से अनिवार सच्चा प्रदन की जाएगी तीशरा है केंद्र सरकार दाकले उपस्ति और प्राद्रमिक सच्चा को पूर्त सुनचित करेगी फोर्थ है उचित सरकारें उपस्तिती और प्रात्मिक सिच्टा की पूर्था को सुनजित करेंगी तो जो अनिवारे सब्दकार्त है वो यह है कि जो एक से 14 वर्स यानि 14 वर्स तक की बच्चे जितने भी हैं उनकी लिए सच्छा की विवस्ता जो होगी वो सरकार करेंगी तो उसका आपका 4th option इसका सही होगा उच्छी सरकार है को पस्तिती और प्रात्मेक सच्छा की पूर्था को सनचित करेंगी 9th question है आपका किसोरों के अंदर जो सामाजिक नितत्तों का गोड़ पाये जाता है उसका सम्बंद होता है पहला option है अने लिंक की सब्धियों की मित्तता से दूसरा option है मानसेख शक्तियों से तीसरा option है आपके सामरे स्कूल की उपलब्दियों से फोर्थ है सारिक संगधन से य नेच्ट कोशन देकिए, कोशन नमर ट्वनटिफैप, प्याज़ए के अनसुर निम लिवव्य संवू से कौनसी अवस्था में बालग बस्तूों की भिविन संवर्व में वर्गी करत कर सकता है, यानि जीन प्याजी केंसार वह कौन सी अवस्ता है जब बच्चा बेविने प्रकार की वस्तूओं को उनको बर्गी करत कर सकता है तो पहला अप्शन है आपके सामने अप्चारिक संक्रियात्मक अवस्ता दूसरा अप्शन है मूर्थ संक्रियात्मक अवस्ता तीछरा है सम्वेदी प्रीरक अवस्ता और फूर्थ है आपका पूर्वर संक्रियात्मक अवस्ता तो जो मूल संक्रियात्मक अवस्ता होती है उसकी अंतरगत बच्चा विवेन प्रगारगी बस्तूओं की बीच में वर्गी किरन करना सीख जाता है आप्शन नमबर दूसरा इसका सही उत्तर होगा सिच्छा में संपूर उपागम की संतुस्ती की जाती है क्योंकि इससे सिच्छा को देने कार रियुजनाओं की निर्मार से मुक्ती मिल जाती है दूसरा है इसके द्वारा प्रक्रार की महत्पूर अंगों पर अत्रिक्त बल प्रदान किया जाता है नेक्स्ट ऑप्शन है आपके सामने यह सिच्छा को सार्थक दिशा निर्देश प्रदान करता है फूर्थ है यह परिच्छन कार्यक्रम को अधिक प्रभावी बनाता है यानि जो सिच्छन में संपूर्ण उपागाम की संस्तुति जो की जाती है वो आपकी सिच्छन को सार्तक दिशा और निर्देश प्रदान करने के लिए की जाती है अप्शन 30 राइस का साय उत्तर होगा नेक्स्ट बुद्धी की व्यक्तिक परिच्छा का बुर नहीं है पहला इसे केवल अनववी व्यत्ती ले सकता है दूसरा अप्शन है यह परिच्छा छोटे बालकों के लिए अधिक उप्योग्त है नेक्स्ट इस परिच्छा में परिच्छनों को कम परिश्रम के द्वारा बनाया जा सकता है नेक्स्ट है कि इस परिच्छा के इनिसकर्ष प्रमारिक और विश्च्छनिय होते हैं तो आपको इसमें पूछा गया था, कि बुद्धी की व्यक्तिक परिच्छा का इसमें से कौन सा गुण नहीं है, तो इस परिच्छाम के प्रशनों को कम परिश्रम के द्वारा बनाया जा सकता है, option तीसरा, आपकी बुद्धी की व्यक्तिक परिच्छा का एक गुण नहीं है नेक्स्ट कुर्शन की तरह बढ़ते हैं कुर्शन अमर्ट 28 है आपका डैस का व्यक्ति दया और सानभूति में विश्वास करता है तथा उसे सत्य और मानवता में अगात सद्रा होती है पहला अप्शन है सामाजिक व्यक्तित वाला व्यक्ति दूसरा है दार्म व्यक्तित वाला व्यक्ति फूर्ट थाड़ा उप्शन है कलात्मक व्यक्तित और फूर्थ है आपका राजनेतिक व्यक्तित तो इस प्रकार की जो सानभूति या विश्वास करता है वो आपका सामाजिक व्यक्तित वाला व्यक्ति होता है पहला option इसमें सही होगा next question है आपके सामने सिचार्थियों में अनबूती की भावना मुक्य रूप से किसके प्रडाम सरुप विक्षित होती है पहला option है मानसिक विकास दूसरा है सारिक विकास तीसरा है आपके सामनी पारवारिक विकास फूर्थ है सामाजिक विकास तो सिचार्थियों में जो अनबूती की भावना मुक्य रूप से जो विक्षित होती है उसके पीछे आपका मानसिक विकास जिम्मेदार होता है तो option पहला इसका सही उत्तर होगा friends आजका अंतिम प्रशन अगर आपको मारी ये वीडियो पसंद आई हो तो like करें और अपनी मित्रों के साथ share अवश्य करें जो मित्र आपके सीटेट की परिच्छा की त्यारी कर रही है जब कोई बालक संदे की अवस्था में होता है तो उसमें प्राय देखने को नहीं मिलता मिलती है पहला option है आपके सामें सामाने बिवार दूसरा है असामाने बिवार और next है monovagyanic परवर्तन और fourth है आपका उतिजना तो जब कोई बालक संदे की वस्था में होता है तो उसमें प्राय को नहीं मिलती तो उसमें सामाने बिवार आमें देखने को नहीं मिलता है option पहला इसका सही उत्तर होगा friends अगर आप इस चैनल की साथ नहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लें और latest notification पाने के लिए bell icon को प्रेस करें thank you for watching